नमस्कार। प्रस्तुत है शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखी हुई कहानी अरक्षणीय का दूसरा भाग। आगे बढ़ने के पहले जानते हैं पिछली भाग की कहानी। दुर्गामणि यानी मंझली मौसी अपनी तेरह साल की सांवली कन्या ज्ञानदा के विवाह को लेकर चिंतित रहती है। पड़ोस के लड़के अतुल से उन्हें बहुत उम्मीदें हैं। अतुल भी उन्हें उम्मीद दिखाता है कि वो ज्ञानदा को अपनाएगा। इधर ज्ञानदा के पिता जब अंतिम सांस गिन रहे थे, तब बेटी के ही विवाह की चिंता में उनके प्राण अटके पड़े थे। तब ज्ञानदा ने अतुल के चरणों में लिपट कर कहा था कि जाते जाते बाबूजी को सांत्वना देते जाओ, बाकी जो भी मेरे भाग्य में होना होगा होगा, वे शांति से चले जाएं बस। अतुल ने भी उनसे कहा कि मौसा जी आप निश्चिंत रहें, ज्ञानदा का बोझ मैं अपने ऊपर लेता हूँ। पिता की मृत्यु के बाद दुर्गामणि अपने जेठानी स्वर्ण मंजरी और छोटी बहू के पास आकर रहने लगती है। यहाँ उन्हें सुख तो नहीं, पर उपाय ही क्या। जेठानी देवरानी दोनों उन्हें ताने देती है कि वे अपने भाई के घर क्यों नहीं चले जाते। अब सुनते हैं आगे की कहानी। अनाथनाथ नित्य साढ़े आठ बजे की पैसेंजर से ऑफिस के लिए रवाना हो जाते थे, इसलिए बड़े सवेरे उठकर उनके लिए भोजन तैयार कर देना एक अशांतिकारक व्यापार था। इसे लेकर बड़ी और छोटी बहू के बीच अक्सर चकचक हो जाया करती थी, पर मंझली बहू के रसोई घर का भार लेने के कारण यह झगड़ा बंद हो गया, बल्कि दोनों में स्नेह का सूत्रपात हो रहा था। परंतु आज वह फिर से टूटता दिखाई पड़ा। सात बज रहे थे जब मेहरी ने कुछ ही देर पहले नींद से उठी छोटी बहू को सूचित किया कि आग सुलग गई है, मंझली बहू और उनकी बेटी दोनों अपना सामान बांध रही हैं और इसी आठ बजे की गाड़ी से हरिपाल जाने वाली हैं। बाबू की आज्ञा ले ली है क्या? दीदी को खबर है? बाबू की बात नहीं कह सकती बहू जी, किंतु बड़ी बहू ने तो स्वयं उन्हें आज जाने को कहा था। तो उन्हीं से जाकर कह दे, आठ बजे की रसोई तैयार कर दें। यह कहकर छोटी बहू मुंह धोने को बाहर जाने लगी। मेहरी बोली, वह हो तो कहूं, वो तो गंगा स्नान के लिए गई हैं। लाचार छोटी बहू को लौटना पड़ा। चाहे जैसे रांध कर नहीं देना होगा, नहीं तो पति को भूखे ऑफिस जाना होगा। वह दुर्गामणि के कमरे के दरवाजे पर जाकर बोली, इस तरह की नीचता किसी को मालूम न था कि तुम सवेरे ही चली जाओगी। वो गई है गंगा नहाने और मैं अभी सो कर उठी हूँ। अब इस समय रसोई कैसे तैयार होगी? प्रातः प्रणाम सब मौसियों को, कहकर अतुल बारामदे में आकर खड़ा हो गया। छोटी बहू बोली, सहसा तुम कैसे आ गए अतुल? अतुल चिट्ठी पाकर कलकत्ता से सीधे आया है, अभी अपने घर भी नहीं गया। बोला, मंजली मौसी हरिपाल गंगा लाभ करने जा रही हैं और मैं उनका अंतिम दर्शन करने भी ना आऊं। यह बुद्धि क्वार के मंगल प्रभात में तुम्हें किसने दी मौसी?
यह कहकर कमरे के भीतर उसने नज़र डाली तो एक कोने में दो अश्रुपूरित आंखों का तार पाकर स्तब्ध रह गया। अकस्मात आंगन की किसी अनिश्चित जगह से स्वर्ण मंजरी का कंठ स्वर शब्द भेदी वाण के समान आकर सभी के कानों में बिंध गया। महरी से सब हाल सुनकर वह मंजली बहू को श्रापती हुई और उसके विधवा होने का कारण बताती आ रही थी। तुम तो मन में यही चाहती हो कि छोटे मालिक भूखे ऑफिस जाएं और शाम को पित्त बढ़ जाने के कारण बुखार लेकर घर लौटें और उसके बाद तुम्हारी ही तरह एक और प्राणी का सर्वनाश हो जाए। दुर्गामणि अंदर तक कांपती हुई बोली, जिस औरत की तकदीर फूट गई हो दीदी, वो अपने बड़े से बड़े दुश्मन के लिए भी ऐसा नहीं सोच सकती है। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? जब देखो तभी मुझे इतनी जलीकटी सुनाया करती हो। बड़ी बहू ने कहा, दूध पीती बच्ची हो ना तुम कि तुम्हें बताना पड़ेगा? साढ़े सात बज रहे हैं, टाइम पर रसोई बनाकर कौन देगा? अतुल अभी चुपचाप सुन रहा था, अब उससे रहा न गया, बोला, अगर तकदीर एकदम फूट जाए तो कोई तुम्हारे यहाँ पेट पालने नहीं आएगा मौसी। इसे सब जानते हैं, किंतु आज जाते समय इन अभागिनों को क्षमा कर देने से तुम्हारा महाभारत विकृत न हो जाता मौसी। अतुल की बातों से जेठानी देवरानी दोनों अचरज में आ गए। बड़ी बहू बोली, कलकत्ते से क्या तू झगड़ा करने आया है? छोटी बहू ने कहा, झगड़ा क्यों करने आएगा दीदी? इसकी मंझली मौसी को हम लोग हरिपाल गंगा यात्रा के लिए भेज रहे हैं, यही सुनकर आखिरी बार मिलने आया है। घर के लोगों को तो बात नहीं मालूम, पर कलकत्ते में बैठे तुम्हारी बहन के लड़के को मालूम हो गया। तब तो लोगों का कहना झूठ नहीं मालूम पड़ता। अब तो स्वर्ण मंजरी ने चीख चीख कर एक हंगामा खड़ा कर दिया। बोली, भला अपनी मौसी को, जो अब सास हो गई है, गंगा यात्रा क्यों कराओगे? अपने घर में क्यों नहीं ठहरा लेते? गांव भर के लोग गुण गाएंगे। अतुल गुस्से से बोला, अच्छा ही है जो तुम लोग ये बात पहले से जान गई हो। मेरे घर में आना चाहें तो इन्हें सिर आंखों पर रखने को तैयार हूं। इसकी मुझे परवाह नहीं कि लोग क्या कहेंगे। इतना कहकर अपनी बात से वह स्वयं कुछ लज्जित होकर अतुल वहां से चला गया। इतने में बैलगाड़ी आकर दरवाजे पर खड़ी हो गई। दुर्गामणि चुपचाप लड़की का हाथ पकड़े गाड़ी पर जा बैठी और लड़की आंख मूंद कर मां की गोद में लुढ़क गई। ग्यारह साल बाद दुर्गामणि अपने मायके पहुंची। शाम हो चली थी और शरद का धुंधला धुआं सारे गांव पर छा रहा था। गांव में प्रवेश करते ही दुर्गामणि कांप उठी। अब मायके में केवल बड़े भाई शंभू चैटर्जी हैं। उस दिन शाम उन्हें अंतरा ज्वर आने की बारी थी, इसलिए सूर्यास्त होते ही वह खाट पर जा पड़े। खबर पाकर रजाई से सिर कान ढके बाहर आए। कौन है रे? अरे दुर्गा, तू आई है, आ।
रोते हुए आगे बढ़कर दुर्गा ने बड़े भाई के चरणों में प्रणाम किया। ज्ञानदा ने भी वैसा ही किया। बोले, ये तेरी बेटी है? ब्याह कहाँ किया? अभी ब्याह नहीं हुआ है, पर जल्द ही कहीं। ब्याह नहीं किया? लड़की तो काफ़ी सयानी हो गई है। यहाँ के लोग यदि जान गए तो। अच्छा, इसे रसोई और देवालय में जाने की आवश्यकता नहीं। यहाँ के समाज को तो तू जानती है, हरिपाल के जैसे पाजी आदमी संसार भर में नहीं है। इतनी सयानी लड़की वहीं चाचा के घर छोड़ आई होती तो दो चार दिन आराम से रह सकती थी। अच्छा, घर के अंदर आ। अजय क्या कर रही हो? यह कहते वह खड़ाऊं पहने खट-खट करते अंदर चले गए। यह भैया का दूसरा ब्याह था। पहली भाभी को दुर्गा ने देखा था, इन्हें नहीं। यह काली, दुबली और लंबी थी। जूड़ी ज्वर से शरीर का रंग जली लकड़ी सा हो गया था। तीन दिन का जमा गोबर पात हाथ मुंह धो दिया जलाने जा रही थी। शंभू को ज्वर चढ़ाया था, इसलिए स्त्री से आगंतुकों का परिचय कराकर वह अंदर चले गए। स्त्री का नाम है भामिनी, मदीनापुर जिले की लड़की है। उन्होंने हंसकर ननद को ले जाकर रसोई के चबूतरे पर पीढ़ा डालकर बिठा दिया। उनकी हंसी एवं ढंग देखकर दुर्गा का कलेजा बैठ गया। आते समय वह एक हांडी रसगुल्ला लाई थी। उसे भाभी के सामने रखते ही लड़कों के झुंड ने उसे घेर लिया। बच्चों की माँ ने आधा चौथाई टुकड़ा दे देकर सबको भगा दिया। फिर हांडी सोने के कमरे में ले जाकर सींक पर टांग दी। ज्ञानदा ने आठ दस साल के लड़कों को नंगा देखकर सिर झुका लिया। लड़कियां भी जरा सी चिंदी लपेटे प्रायः नंगी ही थीं। यह सब देखकर उसे अपना गांव याद आया। वहां रास्ते हैं, घाट हैं, आम कटहल बांसवारी का ऐसा अंधकार नहीं है। गोबर और सन की सड़ांध से वहां सांस नहीं रुकती। एक गीदड़ आंगन में घुस आया और बड़ा लड़का उसे भगाने के लिए दौड़ा। झिल्लियों की विकट झंकार शुरू हो गई। दीवार से सटी सूखी डाल पर कोई विकट शब्द हुआ। ज्ञानदा ने पूछा, माँ यह क्या बोल रहा है? मामी ने सुनकर कहा, यह तक्षक है। ज्ञानदा कांप गई, बोली, तक्षक? सांप? मामी, हाँ बेटिया वही, डाली डाली पर भरे पड़े हैं। ज्ञानदा माँ की गोद में सिर रखकर रो पड़ी। माँ यहाँ से चलो, मैं यहाँ एक घड़ी भी जीवित न बचूंगी। मामी विस्मित होकर बोली, डरो मत बेटी, ये तो देवता हैं, किसी का नुकसान नहीं करते। सांप काटने से यहाँ कितने ही आदमी मरते हैं। डर तो बस मलेरिया का है, बस जिसे पकड़ता है उसे बेदम करके ही छोड़ता है। बीस दिन से तुम्हारे मामा को पकड़ रखा है, इतने दिनों में गल गए हैं। कुछ दिनों बाद इस गांव में कौन किसके मुंह में पानी डालेगा, इसको कोई नहीं जानता।
ज्ञानदा को अतुल की बातें याद हो आई। वो रात भर सो न सकी, माँ की छाती पर मुख रखे चौंकती। किसी तरह सुबह हुई। इतनी सयानी लड़की को देखकर मोहल्ले टोले के लोग अचरज करने लगे। बंगाल में माता पिता प्रायः लड़की की उम्र दो एक साल घटाकर बताते हैं, इसलिए दुर्गा द्वारा उसकी उम्र तेरह बताने पर मामा ने पंद्रह समझा। फिर एक ही संतान होने के कारण माँ बाप ने स्वयं कष्ट और अभाव सहकर उसे खूब खिलाया पिलाया था, इसलिए उसकी उठान और बाढ़ बड़ी अच्छी थी। वही स्वास्थ्य आज के लिए काल बन गया। उसकी उम्र ज़्यादा होने की गवाही देने लगा। दो दिन भी न बीते थे कि शंभू ने बहन से कहा, लड़की के कारण गांव में मुंह दिखाना मुश्किल हो रहा है। एक अच्छा वर है, बीस पच्चीस बीघे की जमीन है, सरोवर है, बगीचा है, धान के खेत हैं, पढ़ा लिखा भी है। दुर्गा ने कहा, नहीं भैया, जमाई ठीक हो गया है, अब दूसरी जगह नहीं हो सकता, अगले वर्ष ब्याह करूंगी। शंभू ने कहा, मैं तो समझता हूं कि इसी अगहन में कन्यादान आवश्यक है। दुर्गा और बात न करके वहां से उठ गई। बाद में मालूम हुआ कि यह अच्छा वर शंभू के बड़े साले हैं। स्त्री की मृत्यु हो जाने के कारण छह माह से अकेले हैं। अधिक दिन उनका अकेले रहना कोई भी उचित नहीं समझता। घर में कई बच्चे हैं, इसलिए एक सयानी लड़की उनके लिए ले आना बहुत ज़रूरी हो गया है। दुर्गा के बार बार इनकार करने पर भी यह उत्तम वर एक दिन सहसा आ गए। उन्होंने सामने ही ज्ञानदा को देख लिया और लड़की पसंद कर लौट गए। शंभू ने एक दिन बहन से साफ साफ कह दिया कि प्रियनाथ के बाद अब वही भांजी के यथार्थ अभिभावक हैं। आवश्यक होने पर वह यही जबरदस्ती करके उसका ब्याह कर देंगे। दुर्गा ने कमरे के अंदर आकर लड़की का मुंह देखते ही समझ लिया कि उसने सब कुछ सुन लिया है। उसकी दोनों आंखें सूजकर लाल हो रही हैं। माँ उसे छाती से लगाकर बोली, मेरे जीवित रहते तुझे क्या डर है बेटी? पर मुंह से यह अभय दान देने के बाद भी भाई के भय से उनका कलेजा बैठा जा रहा था। वह जानती थी कि इस इलाके में जबरदस्ती ब्याह कर देना एक मामूली बात है। लड़की माँ की छाती में मुंह छिपाकर फूट फूट कर रोने लगी। माँ ने सिर पर हाथ रखकर देखा कि उसे तेज ज्वर है। पूछा, ज्वर कब हुआ बेटी? कल रात से, कहकर वह चुप हो गई। बड़े भाई की स्त्री भामिनी की विकट हंसी, विकट चेहरे और कर्कश स्वर के कारण दुर्गा ने अभी तक उनसे घनिष्ठता नहीं बढ़ाई थी। वह वाचाल और झगड़ालू भी थी, परंतु उनमें दुर्गा ने एक गुण देखा था। वो किसी से सिर होकर झगड़ा नहीं करती थी। उनके रास्ते में न आने से वो कुछ नहीं कहती थी, अपनी गृहस्थी में ही लगी रहती थी।
दुर्गा पहले ही दिन उन्हें रसोई में सहायता करने गई थी, तब उन्होंने कह दिया था, ननद दो दिन के लिए तो तुम आई हो, तुम्हें काम करने की कोई ज़रूरत नहीं। आज देर होती देख उन्होंने दरवाजे के बाहर ज़ोर से कहा, आज खाना पीना ना होगा क्या ननद जी? मैं कब तक रसोई लिए जोहती रहूँगी? दुर्गा ने कहा, लड़की को तेज ज्वर है भाभी, तुम लोग खा लो, हम लोग आज न खाएँगी। भाभी बोली, लड़की को ज्वर है तो तुम्हें क्या हुआ है? लो उठो। दुर्गा ने विनय के स्वर में कहा, मुझे खाने को न बोलो भाभी, लड़की को छोड़ मैं मुँह में अन्न न डाल सकूँगी। तुम लोगों की बातें तो संसार से न्यारी हैं, कहकर वह चली गई। रसोई घर से बोली, बुखार हुआ है तो वैद्य बुलाकर काढ़ा दो, मलेरिया में कौन नहीं खाता, हमारे यहाँ तो ऐसा रिवाज नहीं है भाई। शाम को एक कटोरा काढ़ा ले आई, बोली, उठ, पीले भात में पानी डाल दिया है, चलकर खा ले। ज्ञानदा मामी से डरती थी, चुपचाप उठकर काढ़ा पी लिया, पर उल्टी हो गई। मामी ने क्रोध में कहा, ऐसी शौकीन लड़की के साथ हमारे जैसे दुखी गरीब के यहाँ आने की क्या ज़रूरत थी? तब से ज्ञानदा का रोग बराबर बढ़ता गया है। कुछ ही दिनों में वह खाट से लग गई है। उस दिन कार्तिक की संक्रांति थी। बड़े भाई के प्रस्ताव की याद आते ही दुर्गा कांप उठी। दुर्गा ने अकारण ही मान लिया था कि भाभी ने ही अपने बड़े भाई के साथ ज्ञानदा के विवाह के लिए पति को उकसाया होगा। इसीलिए जब भाभी ने आकर कहा, तारकेश्वर में एक प्रमाण पात्र डॉक्टर हैं, उन्हें बुलाने के लिए तुम्हारे भैया को भेजा है ननद जी। ज्वर बराबर बढ़ता चला जा रहा है, ये तो अच्छी बात नहीं। तो इससे दुर्गा को जरा भी प्रसन्नता न हुई। मामी के चले जाने पर ज्ञानदा ने तकिए के नीचे से पत्र निकालकर देते हुए कहा, उनका उत्तर आया है। माँ के मन में एक बार आया कि चिट्ठी खोलकर पढ़ ले, फिर सोचा कि यह उचित न होगा। माँ होकर उसका वह पत्र कैसे पढ़े? बोली, क्या लिखा है अतुल ने? यही सब कि यहाँ आना उचित न था। दुर्गामणि ने इस पर मातृ स्नेह से विगलित होकर मन में कहा, भैया की इस बात में कितनी मर्मांतक व्यथा छिपी है। तभी तो उसने कहा था, गंगा लाभ करने के पहले भेंट करने आया हूँ। सचमुच मैं चाहे जो भी करती, पर लड़की को यहाँ नहीं लाना चाहिए था। कागज को हाथ में लिए उन्हें न जाने अतुल की कितनी बातें याद आ रही थी। पति की मृत्युशैया पर उसकी प्रतीक्षा, चूड़ियां देने के लिए महाप्रसाद के बहाने आना, कलकत्ते से दौड़ कर आना, मौसी से झगड़ा। आनंद से उनकी छाती फूल उठी, मन ही मन कहा, काली लड़की, देखो मेरी काली लड़की का गौरव।
ऊपर से पुकारा, कैसी तबीयत है बेटी? बेटी ने कहा, अच्छी है माँ। फिर माँ ने कहा, मेरे बारे में अतुल ने क्या लिखा है बेटी? ज्ञानदा बोली, पढ़ लो ना माँ। अब वह कौतूहल न रोककर खिड़की के पास जाकर पढ़ने लगी। श्री चरणेशु देखकर मन में हँसी, तभी पढ़ने को दी है, यह तो मेरी ही चिट्ठी है। लिखा है, तभी कहा था कि वह स्थान मलेरिया की खान है। ज्ञानदा के ज्वर का समाचार पाकर दुख हुआ। आशा है शीघ्र स्वस्थ हो जाएगी। हम सब सकुशल हैं। हमारा प्रणाम इति। बेटी के पास बैठकर उसके बालों में अंगुलियाँ फेरते हुए माँ ने कहा, बेटी, तेरी चिट्ठी में क्या अतुल ने क्रोध प्रकट किया है? ज्ञानदा ने आश्चर्य के साथ कहा, मेरी चिट्ठी? मेरी चिट्ठी कहाँ है माँ? तुम्ही को तो लिखा है। दुर्गा ने कहा, मैं देखना नहीं चाहती बिटिया, पर उसने क्रोध प्रकट किया होगा इतना तो मैं समझ ही रही हूँ। नहीं माँ, उन्होंने मुझे कोई चिट्ठी नहीं लिखी, जो कुछ है तुम्हारे सामने ही है। बस यही दो पंक्तियाँ, और कोई बात नहीं। कहकर दुर्गामणि स्तब्ध हो गई। बालों में फिरती मुलायम अंगुलियाँ हड्डी जैसी कड़ी हो गईं। दिन बीतने लगे। अघन शुरू हो चुका था। ठंडी हवा बहने लगी थी। दुर्गामणि की बचपन की एक सहेली मैके आई हुई थी। आज दोपहर को लड़की की तबीयत कुछ ठीक देखकर दुर्गामणि सहेली से मिलने जा रही थी कि रास्ते में डाकिए को देखकर बोली, दासू, अपने थैले को जरा देख भैया, तीन तीन चिट्ठियों का उत्तर न देगा, मेरा अतुल ऐसा लड़का तो नहीं। दासू ने कहा, बहन नहीं है, जो ही चिट्ठी आएगी तुम्हें मिल जाएगी। दासू, ऐसा भी हो सकता है क्या कि चिट्ठी आकर डाकखाने में ही पड़ी हो या मेज के नीचे किसी ओने कोने में गिर पड़ी हो? तुम लोगों ने देखी ना हो? क्या मैं एक बार खुद जाकर नहीं खोज सकती? उनकी व्याकुलता देख दासू ने करुणाद्र होकर कहा, तुम्हारा खोजना बेकार होगा बहन जी, मैं अच्छी तरह देख लूँगा, मिल गया तो दे जाऊँगा। इतना कहकर वह अपने रास्ते चला गया। उधर दुर्गामणि देवी देवता मनाती हुई चली, हे दुर्गा, हे काली, चिट्ठी खोजने पर मिल जाए। ज्ञानदा की ऐसी भयंकर बीमारी की सूचना पाकर भी वह जवाब न देगा, इस बात पर विश्वास नहीं होता। उसने अवश्य पत्र लिखा होगा, जो कहीं इधर उधर हो गया है।
हाय रे मानव की आशा। यह बात एक बार भी दुर्गा के ध्यान में न आई कि इस अवधि में अतुल के मनोभाव में परिवर्तन भी तो हो सकता है, या उसकी गुप्त रूप से पर्दे की आड़ में बढ़ती हुई कामना असमय के सबके सामने खींच लाने से निर्जीव भी हो सकती है और विरोधी शक्तियां सजग होकर उसे दबोच ले सकती हैं। मनुष्य ऐसा ही अंधा है। आज दो महीने से तीन तीन पत्र भेजने पर भी एक का भी जवाब नहीं आ रहा है। लौटते ही उन्होंने ज्ञानदा से पूछा कि दासू चिट्ठी दे गया है? लड़की के नहीं कहने पर विश्वास नहीं हुआ। उन्होंने सोचा, कहीं यह सो गई हो और दासू पुकार कर चला गया हो। उन्होंने भतीजे को डाकखाने भेजकर पूछवाया। मालूम हुआ दासू नहीं आया। इसके बाद तीन चार दिन पत्र की प्रतीक्षा में ऐसे कटे, मानो कांटों की सेज पर सोकर बिताए हों। निराश हो अतुल की मां को लिखा। उन्होंने इतना ही जवाब दिया कि अतुल अच्छी तरह है और कलकत्ते में पहले की ही तरह पढ़ रहा है। इसमें भी उपेक्षा का ही स्वर था। अघन और पूस भी बीत गए, किंतु अतुल का कोई पत्र नहीं आया। आधा माह बीतते बीतते लड़की के स्वास्थ्य में कुछ सुधार हुआ तो माँ बीमार पड़ गई। निराशा की ऐसी चोट वह नहीं सहन कर पाई। तिस पर भाभी के प्रति उनकी खीज और द्वेष दिन बर दिन बढ़ती ही गई, यहाँ तक कि वह घृणा में परिवर्तित हो गई। वो उन्हें जली लकड़ी, ताड़का इत्यादि नामों से पुकारती। भामिनी ज्ञानदा को प्यार करती थी, उसकी सेवा भी करती थी, किंतु दुर्गा को उनके प्रेम एवं सेवा में स्वार्थ की गंध दिखाई पड़ती थी, इसलिए उनका हृदय विष की ज्वाला के समान जलता रहता था। बहुत सहती आई, परंतु अब नहीं सहा गया। माघ समाप्त होते होते उन्होंने खाट पकड़ ली। लड़की ने रोकर कहा, माँ अब अपने घर चलो, जो कुछ होना होगा वहीं होगा। शेष कहानी अगले भाग में। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।